दोस्तों OPPO की तरफ से new series smartphone एंडिया में लांच हो जुकी है जिसका नाम है OPPO Reno 12 Pro So दोस्तों ये जो smartphone है इसमें आपको AI features बगरा और design quality काफी बैस देखने को मिलेगा But actual में इसका जो price है under 37,000 में लांच हो है But ये जो price है under 37,000 तो इसी price range में इसमें जो future R किया गया है वो actual में सही है या नहीं आपको इसको जो ये buy करना चाहिए या नहीं सबको detail में add to share आपको explain करने वाला हूँ So दोस्तों मैं हूँ ग्यान आपको स्वाद करता हूँ हमारे channel YTV ग्यान पर दोस्तों इस channel पर आपने आई तो चैनल को जरू subscribe करके all notification पर click कीजिए जिसके दरांग future में जितना भी update आएगा आपको सबसे पेरे notification मिलता रहेगा इसके साथ video अच्छा लग रहे है तो like कीजिए video कैसा लग रहे है जरूर comment कीजिए क्योंकि next video में मेरे को पता चलेगा actual में इसी video के अंदर जो comment हुआता हो मतलब वो video की हिसाब से सही है या नहीं आपका opinion क्या है सबको detail में पता चलेगा तो दोस्तों time waste के बिना start करते हैं आज की video चो की Opo Reno 12 Pro के बारे में तो दोस्तों यह जो phone ही under 37,000 budget में आता है जो की एक premium quality का budget है तो इसी budget के अंदर इसको आप मो इसमें जो की Android V14 operating system देखने को मिल चाहे तो performance की बात करें जो की media tech dimensity 7300 energy actual में जो processor मेरे को थोगे doubt लेगा क्योंकि जो पहले वाला phone था CMF nothing की तरव से CMF phone 1 उसमें भी same to same processor R किया गया है था बट इसमें जो processor है वो same to same देखने को मिलता है बट आगे आपको जो की media tech dimensity 7300 energy देखने को मिलेगा बट उसमें थोगा अलग था तो इसी के अंदर थोगा doubt clear होने वाला है बट अभी तेक मेरे को भी doubt है actual में यह जो दोनों processor है इसके अंदर actual क्या है same to same processor है बट actual में क्या है इसके बारे में में comment में बदाने बाला हूँ तो दोस्ता यह जो media tech dimensity 7300 processor है इसमें आपको octaq 2.5 gigahertz QR code प्लास 2 gigahertz QR code देखने को मिलेगा इसके साथ जो variant रहेगा वो आपको 12GB RAM और 256GB वरियन देखने को मिलता है डिस्प्ले की बात करें 6.7 inch giga जोकी flexible AMOLED डिस्प्ले दिया गया है जोकी एक gaming के लिए एक high quality experience आपको देने वाला है इसके साथ आपको 1080 x 2004 12 pixel full HD flash display देखने को मिलेगा जिसके अंदर gorilla glass protection बेचल लहसू इती पॉंच ओल डिस्प्ले रहेगा क्यामर के बात करें back side आपको triple camera setup देखने को मिलेगा लाइन वाइक्ज में जोकी 50MP wide angle primary camera रहेगा 8MP ultra wide angle camera रहेगा 50MP carry photo 20x जीटा जूम आपको तरह के बिवाद नहीं कर सकते क्योंकि camera जो एक best quality का camera इसमें यूज किया गए चोकि दोनों की तरफ से video rating four के देखने को मिलेगा कैमरी भी दोनों की तरफ से हाई क्वालिटी देखने को मिल जाता है बैक अप फ्रांट बैटरी के बाद करें तो 5000 एमेच का बैटरी देखने को मिलेगा जिसके अंदर आपको 80 वार सुपर व्योसी चार्चिंग दिया गया है जोकि टाइप सी फोड को स सफर्टिंग देखने को मिल जाता है जोकि एक साथ आपको नर्माल फिचर है वह यह आपको 5G सफर्टेजंग देखने को मिलेगा ड्श रेजिस्स्टांस वार्टी रेजिस्टांस भी यूज खिया गया है नहीं तो मेरा ने तो मेरा इंस्टाग्रव मत्से उसमें जा कऱ तो दोस्ता यह था ओपो रेनो 12 फ्रोग की बारी में रिव्यू आई होप आपको वीडिया अच्छा लगए तो लाइक कीजिए वीडिया कैसा लगा कमेंट करिए तो दोस्ता रहते हुं फिर में लेंगा रखने इंडरेस्टिंग टेग नूज के लिए ताब तक के लिए के लिए गार